नमस्कार फ्रेंट्स वागते हैं आप सभी कदर इस्टेडी लाइन में फ्रेंट्स जैसा कि आप जानते हैं कि मैं हमेशा आप लोगों के लिए हैलफुल वीडियो लाते रहता हूं तो आज हम लोग पॉलिटिकल साइन से हंड्रेट को संस करेंगे जो की बहुत इंपोर्टे अगला को संस दार्शनिक राजा का सिध्धान किसने प्रतिपादित किया था तो इसका राइटम सब्सक्राइब प्लेटों ने ठीक है इसे याद रखेगा चलिए अगला को संदेखे फ्रेंट्स अगला है स्रेनी समाज जिद्वाद का संबंद निमलिखित में से किस देश से रहा है तो ब्रेटेन से रहा है ठीक है अगला देखे फ्रेंट्स अगला है राज की उत्पत्ति का दैविय सिधाउंत किसने प्रतिपादित क्या था तो जेम्स पर्थम ने क्या था याद रखेगा राज की उत्पत्ति का दैविय सिधाउंत किसने प्रतिपादित क्या सब्सक्राइब करता है तो राष्टपती करता है ठीक है मैं न्यूक्ती से संबंदित बहुत सारे वीडियो चड़ा चुका हूं पुलिटीकल साइस से तो आप वीडियो को देख लिजेगा ठीक है प्लेलिस्ट में जाकर के चलिए अगला देखे को संसद का चुनाब लगने क वारतिय संबिधान के संसोधन द्वाला प्रस्तावनों में दो सब्द समाजवादी और धर्म निर्प्ट जोड़े गए थे तो 42 समीधान संसूदन के एतायत बिल्कुल राइट आंसर है अला देखे फ्रेंट सब्सक्राइब भारत्य समीधान के कौन से भाग में नीती निर्जिशक तत्मों का वर्णन है तो चौथा भाग में जो है नीती निर्जिशक जो है तत्मों को जोड़ा गया है ठीक है चलिए अ पंचाय समीधी का गठन होता है प्रखंड अस्तर पर चलिए मेरे पास खुन पसीना और आंसू के अतरिक्त देने के लिए कुछ भी नहीं है यह कथन किसका था तो यह कथन है चर्चिल का याद रखेगा अगला है फ्रेंट्स यूनेस्को का मुख्याले कहां इस्तित है तो डिवाष्ट दिवास चौविस अक्टूबर को मनाया जाता है अला थके फ्रेंट्स भारत सरकार का प्रमुख वीधि अधिकारी कौन है तो भात के महाव्याव्यादी ठीक है भात का महाव नियावादी चलिए न्योंपर्ण । योजन्हायोग का द्याक्स होता है लेकिन फ्रेंट्स होग को बजल करके अभी नी khoay गुना दिया गया है याद रखेगाा नीतियायोग ठीक है जो है पर कर प्रमंत्री होते हैं इसका अध्यक्ष नितिया का ठीक है योजना आयोग को हटा दिया गया इसके जगह पर नितिया अधिकारों का उल्ले किया गया तो भागतीन में किया फ्रेंट्स में बता देता हूं कि मौली का धिकार जो अभी वर्तुवान में छे है पहले साथ था लेकिन वर्तुवान में अभी छे है तो गलती मत कीजिएगा आपसे पूछा गया और क्वेस्टेंस पूछा जाता है एकजान में तुमनाएक अधिकार कितने तो श यह और पहले थे साथ जो कि साथ में से एक को हटा दिया किसको संपत्तिक अधिकार को हटा दिया गया मौलिक अधिकार से किसमें 44 में संविदान संसोधन के तयात इसे भी याद रखेगा संपत्तिक अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया किस संसोधन के तयात तो 44 में संविदान संसोधन के ताद जो है संपत्तिक अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया इसे भी याद रखेगा तो इस तरह से मौलिक अधिकार विच्छे है अब मौलिक करता भी कितने है 11 है याद रखेगा मौलिक अधिकार छे मौलिक करता भी 11 ठीक है उम्मी तो राजसंग के सुरक्षा परिशत की सदस्य कितनी है तो 15 है याद रखेगा अगला फ्रेंट्स भारते समिधाउन का अभिवाबक कौन है तो सर्वोच याद रखेगा सुप्रीम कोर्ट चलिए अगला देखे फ्रेंट्स अगला है संसत को भांग करने के लिए कौन सा सक्ष हम है याद कि का सक्ष्य हम है संसत को भं कर सकता है राष्पति ठीक है राष्पति के अलावा कोई भं नहीं कर सकता त्थी क geography के आगला है स्वतनतृता संग्राम में घंधी जी ने किसान अंदूलन कहां से प्रार्म के अता जो 177 अगला देखे फ्रेंट्स संथोंड को दूसरे किस नाम से पुपाड़ाता है तो किस दूसरे नाम से पुकड़ा। इस पुपाड़ाता है तो मारे मिंटो सुधाल ठीक है अलब कि 720 का सामीधानिक अध्यक्ष कुन होता है तो राष्ट्पति होता है फ्रेंट्स वीडियो को तक देखें बहुत हैं इंपोर्टेंट क्वेसंस में करा रहा हूं ठीक है बस एक बार ध्यान से देखना है ताकि आपको इजिली याद हो जाए अगला देखें फ्रेंट्स चलिए आगे देखतें फ्रेंट्स आगे है कि अत्रिक्त मुल्ली के सिधांत का प्रतिपादन किस ने किया था अत्रिक्त मुल्ली के सिधांत का प्रतिपादन कार्ल्स माक्स ने किया था याद रखेगा कार्ल माक्स ने किया था इसे रॉलेट एक्ट किस वर्स पारित हुआ थ भाग है इस याद रखेगा कूल 22 भाग है चलिए अलाद के फ्रेंट सब्सक्राइब किस काउंड के कारण सहयोग आसायोग अंदूलन बंद करना पड़ा था वही चवड़ी चवड़ा कांड वा था ठीक है इसी कानँ जो असफायोग अंदूलन को बंद करना पड़ गया था ठीक है अगला देखे फ्रेंट्स अस्थाई संसद वारत में कब तक अस्थापन किसे हुआ है तो नीती आयोग याद रखेगा अब जो नीती आयोग हो गया योजन आयोग के अस्थाउन पर ठीक है जैसा कि मैंने आपको उपर में भी बताया था अगला देखे फ्रेंट्स है उप राष्टपती को उसके कारिकाल की समापती के पूरुपद से हटाने का अधिकार किसको है तो संसत को याद रखेगा चलिए अगला कोशन से फ्रेंट्स भारतिय राष्ट्री कॉंग्रेस की पर्थम महिला अध्यक्ष कुन थी तो एनी बेसे है मैं आपको इतना को संस कर रहा हूं बहुत ही एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट है इस ध्यान से देखेगा और अच्छा लगने पर पसंद आने पर लाइक और से जरूर किज़ेगा फ्रेंट्स ठीक है अलाद के फ्रेंट्स संपत्ति सम्मंदी ट्रिट सिप के सिध्धा कि परतिपादन किस ने किया था जाद रखेगा आधर के मुख मंतरी की कारवजी होती है यह मुख मंतरी की 5 है राष्ट्वति सासन है अगला के फ्रेंट्स है आजाद हिंज फोज आजाद हिंद फोज कब सक्डियवा तो 1942 में अजाद हिंद फोज जो है सक्डिये हुआ था अगला फ्रेंट्स भारतिय लोग प्रसासन संस्थान की अस्थापना का भूवितीत मार्ट 1904 में हुवी थी छलिया अगला देखें फ्रेंट्स नियाइक पुरां पुरा पुन्रावलोकन का सिधां ब्हारत के किस देश के समिधान की यह और तो राज अमेरिका से लिया गया है याद रखेगा राष्टपती का जो चुनाम होता है फ्रेंट्स यह होता है अमेरिका से लिया गया है ठीक है चलिए अब मौलिक अधिकार भी फ्रेंट्स अधिकार से अमेरिका से लिया गया है अगला देखे फ्रेंट्स है भारत की सोतंतर सब्सक्राइब करें तो लाड माउंट बेटेंट था भाज की सब्सक्राइब को संसे की गुट निरपेक शे व्यदेशिक निती का प्रतिपारन किस ने किया था तो जवालाल नहरू ने किया था ठीक है अगलाए फ्रेंट्स आम तोर पर भारत के परदाम मंत्री होते हैं बöglichद आप कमेंड़ बॉक्स में वर्तमाण में ज़्वाक कि कितनी सीटें होती है है आपको बताना है चलिए आला अफ्रेंट्स हैब भारत समिधान के किस अनुषेद में समिधावन के संसोधन की प्रक्रिया है तो किस अनुछेद में अनुछेद 378 में जो है समिधावन के संसोधन की प्रक्रिया है याद रखेगा भारत गंतंतर कब बना तो भारत गंतंतर बना 26 दुनबरी 1915 को गंतनतर ना था अलहां परेंट्स दिनेंट से राज लोग सेवा आयोंक के सदस्यों की निव्ति कोन करता है तो राज केस्ट करता है यादर रखेगा यहाद रिखेंगा फ्रेंट्स केंदर केस्टर पर हमेशा अधीक से अधिक जो है राश्टपती करते हैं और अधिक्तम जो है राज की बात किया है तो राजपाल ही करते हैं याद रखेगा और राजपाल की न्युक्ति कौन करते हैं तो राश्टपती करते हैं याद रखेगा राजपाल की न्युक्ति राश्टपती करते हैं ठीक है इसे भी किर्टिक अवस्था में मानब जीवन सुना निर्मल निश्कुष्ट अलप जीवी था यह कथन किसका है तो हाउप्स का है याद रखेगा अगला फ्रेंट्स समाजवाद का समंद निमलिकित में से किस से है तो समाजवाद का जो समंद है स्रमिक से याद रखेगा इसे भी चल मामाद में पार्टी का स्थापना 26 नूम्बर उनिज्सों डोजर बारा को भी थी अलाल के फ्रेंट्स गरेवी हटाओ के नारे के साथ किसका नाम जुड़ा है तो इंद्रा गंधी का नाम जुड़ा है याद रखेगा अगला फ्रेंट्स वर्तवन समय में लोग सभा की पहु में क्या था अलर्ड भारत के राश्पती समिधावन के किस अनुछ्यत के अंतरगत मंत्रियमंडल की सलाम आनने को बाद है तो 74 अनुछ्यत के अंतरगत ठीक है सेवेंटीफोर अलाइक भारत हैं सब्धान के अध्यक्ष कौन थे तो डॉक्टर रजियंदर प्रसाद थे या मैं आपको पहले वी उपर बताया मंत्री परश्द में कितने अस्तर के मंत्री होते थीक है और मैं एकम पर्यावरन दिवस्ट का मना जाता है तो विस्व पर्यावरें फांच जुन को मना जाता ये भारत में राश्टपति अपना यक्ष प्रिख करेंगे इसे याद रखेगा तो किसको अफ्रेंट व्राष्ट Ooh और अपन्हों आज़ए Message उल्टा राश्टपति को फॉप फ। और इस्वोत moonlight को लुगा सरकारी खर्चा नहीं हो सकता है अगला देखें अगला है चौशाट में सब्सक्राइब का देखें फ्रेंट्स समीधान के कौन से संसोधन द्वाला समीधान में नागरिकों को मौली करतब से जोड़े गए दुसराइब समीधान के तब मौली करता है जोड़े गए अगला देखें कि भारते समीधान में अनुखेदों की कितनी संक्यां है वर्तमान में तो चारौपटालिस ठीक है ऐसे तिन सो पंचाणबे ही मान्नी हैं लेकिन अभी जो है 245 हो गया है ठिक है चले अगला कशने देखें किस भाग में मुल अधिकार का उलेक है तो भाग तिन में मुल अधिकार कदने लेक है यानि कि मौलिक अधिकार का अगले फ्रेंट्स किन राजिव में साध्या उच्छ नियायले है याद रखेगा तो इसका राइटन से महाराष्ट्र को गोवा अरह फ्रेंट्स योजना आयोक का ध्याक्षकर होता है तो पर्धानमंत्री उपर ही में निकल लिया ज जब वो केवल लोग सभूमें ही पारित होगा ठीक है अला है प्रेंट चब वर्स की आयो से 14 वर्स की आयोत के बीच के सभी बच्चोंगों को सिक्षा का अधिकार यहाद कि घाय यहादा रखेगा यह अला फ्रेंट का ग्रेंड ओल्ड मैन कि से चाहर चाहता है दाजा भाई अग्राइस के संस्थापक कौन थे तो यू याद रखे गाइसे ए ओं यू अला है फ्रेंट पर्थम राष्टिया पातकाल की घोशना के समय देश के राश्टपति कौन थे डॉक्टर एस राधाक्रिशन थे डॉक्टर शणुपली राधाक्रिशन थे राज अच्छे मार्ग में बाधाओं की बाधा है यह कथन किसका है तो टी एच ग्रीन का है याद रखेगा इसे भी अगला फ्रेंट्स भारते समिधाओं निर्मात्री परिशत की पर्थम बैठक हुई थी तो नौ दिसमें चलिए अगला फ्रेंट्स भारते रास्टे कंग्रेश का पॉझ्त नौ का याद रखेगा इसे अगला फ्रेंट्स बहरते संदाओं में झ्वारते सेनाउं का सर्वोच होता है लाज़ती समिधाओं सवा ने भारत के समिधायँ को कब स्विक्रित किया था तो समिधावन सवान ने भारत के समिधावन को 26 नुमर 1909 को स्विक्रित किया था लागो कब वा था तो 26 नुमर 1950 को लागो हो गया था और इंडिया में लेकिन भारत के समिधावन को कब स्विक्रित किया गया था समिधावन सवान में तो 26 नॉम्बा उनिसों चाज ये पोईंट याद रखेगा याद रखेगा इसको बहुत से बच्चे गल्पती करके आजाते हैं 26 जनुबशन पचास मारके आजाते हैं लेकिन सुविकार करने की बात कही गई यहाँ पे लागू करने की बात नहीं कही गई है इसलिए इसलिए गौंदी के नाम से जाना आते खान अब्दूलकफार खान बिलकुल यह बिलकुल इंपोर्टेंट को संसर अग्राद के फ्रेंट्स आगरा फ्रेंट्स विस्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सरवादिक व्यापक समिधान किस देश का है तो भारत का समिधान बनने में कित था मदिवेशन का हुआ था दिल्ली में हुआ था अगला है राज की नीति निर्जिसक तत्व किस देश के समिधान के अधार पर निर्मित किये गए तो आयर्लेंड के इसे भी याद रखेगा अगला फ्रेंट्स राज नीतिक सब्दावली में सुन निकाल का अर्थ है अग राज सभा की बैटकों का सभापति तो कौन करता है तो उप्राश्पति याद रखेगा राज सभा का जो फ्रेंट्स होता है और सभापति वह उप्राश्पति ही होता है ठीक है याद रखेगा इसे चलिए अगला है फ्रेंट्स संग्य कारपाली का उत्तरदाई होती है लो ठीक है राश्पति किसकी सलहा पर तो परधान मंत्री की सलहा पर करते हैं राजपाल की नियुक्ति ऐसे देखा जाए फ्रेंड्स मैं आपको एक इंपोर्टेंट जानकाई देता हूं साइद आप लोगों को पता नहीं होगा जितने भी नियुक्तियां होती है चाहे रक्षा म पारिश्ट बनाते हैं सभीका नाम उसमें लखते हैं मेंसन करते हैं उसके राश्पति के पास प्रिप्रती का अध्यक्ष कौन होता है तो राष्ट्पती कौन होता है तो राजसरभा का मैंने आपको अभी बताया उपर में क्यों प्राश्टपती होता है ठीक है अगला देखे फ्रेंट्स जहां कानून नहीं वहां सोतंतरता भी नहीं होती यह कथन किसका है लॉक का है चलिए आफ हम लोग घेजरें अन्तिम क्यों बढ़ रहें फ् चैत्र को अनुषुचित और अनुषुचित जान जाती और अनुषुचित जाती को बाटने गाधिकार अगला और अगला फ्रेंट्स किस्विधानिक संसोधन दोरा गोवा का राज का दर्जा प्राधान है तो 56 आज रखेगा अगला फ्रूद डालो राज करो कि निति ही तो फ्रेंट इस तरह से मैंने आपको कुल हंडेट को संस्क्राया उमीद आपको ये वीडियो पसंद आये होगी फ्रेंट्स आपको ये वीडियो कैसा लगा छोटा सा प्याराइशा कमेंट जरूर अंत में करें इसी तरह कर सब्सक्राइब कर लिए और बेल का इकन भी प्रेस कर लिए ताकि मैं जब भी वीडियो अप्लेट करूं तो सबसे पहले आपके पास सो नोटिफिकेशन पहुच पाए तो चले फ्रेंट्स मिलते हैं इसी तरह का इंपोर्टेंट वीडियो लेकर कर आऊंगा फिर से तब तक क लिए जै हिंड जै भारत